सब्सक्राइब कीजिए YP news India YouTube channel को। वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें।
मेरी अपील होगी उत्तर प्रदेश के सभी नागरिकों से, जो उत्तर प्रदेश के अंदर रह रहे हैं उनसे भी और जो उत्तर प्रदेश के बाहर हैं वे भी, कि वे जहाँ हैं वहीं रुकें। सरकार उनकी पूरी सुविधा का ध्यान रखेगी, कोई समस्या उनके सामने ना आने पाए, इस पर सरकार का पूरा फोकस है। 21 दिनों का लॉकडाउन की कार्रवाई आपके लिए, आपके परिवार के लिए, पूरे समाज और पूरे देश के उत्तम स्वास्थ्य और सुरक्षित भविष्य के लिए अत्यंत आवश्यक है। हम सब मिलकर के देश की इस लड़ाई में कोविड 19 के खिलाफ जो एक लड़ाई देश ने छेड़ी है, उस लड़ाई में हम सबको सहभागी बनना चाहिए। मैं देख रहा हूं बहुत सारी जगह में जो हमारे लेबर क्लास खास तौर पर वे पैदल ही निकल करके सड़कों पे निकल जा रही है। ऐसा ना निकलें, क्योंकि आपके साथ बीमारी भी जा सकती है और आपके कारण तमाम लोगों के स्वास्थ्य पर विपरीत असर पड़ सकता है। जब सरकार इसके लिए पूरी संवेदनशील है, केंद्र सरकार ने कल एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का एक आर्थिक पैकेज भी इस देश के गरीबों के लिए, किसानों के लिए, महिलाओं के लिए, समाज के उन तमाम उस तबके के लिए जो गरीब है, कमजोर है, श्रमिक है, मजदूर है, दिहाड़ी मजदूर है, किसानों के लिए घोषित किया है। फिर हमें चिंता नहीं करनी। सरकार जो कह रही है हम उसके साथ जुड़ करके पूरे लॉकडाउन की कार्रवाई को सफल बनाएं, ये मेरी सबसे अपील होगी। मुझे यही अपील सबसे करना था। ये सभी नोडल अधिकारीगण अपने अपने राज्यों, उन राज्य जो संबंधित राज्य हैं जहां के नोडल अधिकारी बनाए गए हैं, उनसे कोऑर्डिनेट करते हुए उत्तर प्रदेश के वासियों का, उनकी पूरी व्यवस्था, उनकी सुविधा का ध्यान रखेंगे। हमने प्रदेश के अंदर अपने सीमावर्ती जनपद से जुड़े हुए और पूरे प्रदेश के अंदर सभी अधिकारियों को भी इसके बारे में आवश्यक निर्देश दिए हैं कि एक होम डिलीवरी पर ध्यान दें, डोर स्टेप डिलीवरी। लगभग 18,000 से अधिक वाहन फोर व्हीलर आज के दिन पर हमारे इस कार्य में लगे हुए हैं। हम इसके अलावा जो मोहल्ले में किराना की दुकान होंगी उनको भी इसके लिए खोल रहे हैं कि वे सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखते हुए इसको पूरी प्रतिबद्धता के साथ आगे बढ़ाने का कार्य करें। इसके साथ ही हम लोगों ने अलग-अलग विभागों को ये जिम्मेदारी दी है कि वे किसी भी व्यक्ति को कोई समस्या ना आने पाए, इस पर विशेष ध्यान उनका होना चाहिए। मुझे विश्वास है कि प्रदेश सरकार की और देश की कोविड 19 के खिलाफ वर्तमान की इस लड़ाई में प्रत्येक देशवासी, प्रत्येक प्रदेशवासी सहभागी बनेगा और निश्चित ही कोरोना हारेगा, भारत जीतेगा। यह संकल्प हम सबका होना चाहिए। मुझे उत्तर प्रदेश की जो कार्य योजना थी उसके बारे में बताना था, जो मैंने बताया है, और इसको निरंतर हम आगे बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं। धन्यवाद।